इन दोर के महिला थाने में रोजाना सैक्डो महिलाएं अपनी फर्याद लेकर पहुँशती है जहां उन्हें निया इपी मिलता है इन दोर में डियाई जी ने महिला स्वावलंबन नामा कर नई डेस्क का शिफारम किया है यहां पर आने वाली वो पीड़त महिला जो की रोजगार के लिए परिशान होती रहती है और पती के साथ रहने के बाद भी वह अपने जीवन यापन के लिए कई समस्याओं से जूजती है उनका निवारन किया जाएगा वही हरी रावन चारे मिश्रों ने बताया कि कई महिलाएं ऐसी आती है जो पती का साथ छोड़ने के बाद अपने जीवन यापन के लिए परिशान नजराती है इस डेस्क के माध्यम से लगभग कई महिलाओं को रोजगार भी मिल रहा है वहीं जो महिला लंबे समय से परिशान हो रही थी या घरेल हिंसा से पीडित थी तो उन्हें पती द्वारा छोड़ दिया गया था जिसके बाद वो अब अपने पैरों पर खड़ी हो गई है और उन्हें गुजर बसर करने के लिए अब किसी पर आश्वत नहीं रहना पड़ेगा और वो खुद स्वालम भी बन चुकी है हाला कि शेहर ही नहीं प्रदेश में पहली बार इस तरह की पहल की गई है जहां पीडित महिलाओं को न्याए के साथ रोजगार मिल रहा है पारित महिलाएं हैं वे किस तरह से उनको कोई भी किसी तरह से मदद मिल सके सर आपने हमीशा से हम लोग को प्रोटसाहिद किया है कि महिलाओं का चाहे वो रोजगार के तरीके से हूँ या उनको हम किसी भी तरह से पुलिस की तरफ से मदद कर सके न्यायले में जैसे कि हम लोग उनको थोड़ा सा ऐसी चीज मोहिया करा सके जो वो सहूलियत अपने साथ फील कर सके एक अच्छा माहौल थाने मर उनको बैठने के लिए उनको पूछे कि क्या परिशानी है हम लोग ने इसी तारतम में में सर सोचा कि क्यों न ऐसी महिला हैं जो वाकई प्रताड़ित रहती हैं कहीं न कहीं या तो वे स्वयन खुदी है सोचती है कि मैं इतना जादा परिशान हो गई